नमस्कार मैं संतोष चोहान आज हम बनाने जा रहे हैं चामल वह भी हम बनाएंगे कुकर में और देखें कितने खेले-खेले बनाएंगे उसके लिए मैं आपको वीडियो में टिप दूगी देखें कितना छोटा चामल है और बनने के बाद यह कितने बड़े साइस का बना है तो ऐसा ही चामल हम कुकर में भी बना सकते हैं, चलेजफें चलते हैं वीडियो की तरह नहीं कि तरफ यह पर मैंने एक गिलास चामल लिया है। चामल आप अपने हिसाब से किसी भी गिलास से ले सकते हैं, पर नाप इसी गिलास के अकॉ mission रहेगा। एक गिलास मैंने चामल लिया है, तो आपके पास छोटा बड़ा जो भी गिलास हो आप उसी के साब से नाप ले सकते हैं, अब एक गिलास चामल को मैंने धाई गिलास पानी में भिगोया है, पानी मैंने लिया है गुनगुना, चामल को पहले धो लिया और गुनगुने पानी म अब मैं इसमें कुछ ऐसी चीजें डाल रही हूं जिससे की चामल ना तो गैस बनाए और ना ही चामल खाते हैं तो पेट फूल है क्योंकि शिकायत रहती है कि पेट फूल जाता है अब पांचे लॉंग डाली है और दाल चीनी का टुकड़ा डाला है और तीन चार मैंने तेज हम देना है साधा धकन ढकेगि अभी हम जो नहीं लगाएंगे हर अभि हाई फ्लेम पर एक सीटी लगानी स्वह लगानी से wrestling ड़्याजागर नहीं अनके है धिडित श Mission V, all उफ ँर को सास्ताकन 13 डेखritis ना निखल जाए तब तक आपने कुकर को नहीं कोरना है तब ही आप कुकर में खिले खिले खिलल बना पाएंगे अब प्रेश्ञ चुका है आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि इसा नहीं नहीं को तो मैं अभी आपको तो पास से भी दिखाऊंगी कि देखे कुकर में हम चावल खिले-खिले बना सकते हैं बस थोड़े से जो टिप है वो यूज कीजिए जो मैंने आपको बताए हैं तो कुकर में भी चावल आप बहुत ही खिले-खिले बना लेंगे और मैंने जो चावल लिया है यह बास्मती र यह देखिए साइज कितना चोटा चामल है और बनने के बाद इसका साइज कितना बड़ा हो गया है तो इन तिप्स को आप यूज कीजिए और खिले खिले चामल कुकर में बनाईए वीडियो अगर पसंद आईए तो कमेंट करके जरूर बताईगा अपना फीड़बेक देगा